धर्म योदार गरुड हमारा आशीरवाद तुम्हारे साथ है गरुड प्रभु की आज्या होते हुए भी अमरित को अस्विकार करके तुमने अभूत पुर्वुधारन प्रस्तुत किया है यह मैंने अशेश भाईया और वासु की भाईया से सीखा है यदि मन में भक्ती हो तो अमरित क्या वशक्ता नहीं होती वैसे सखा आज तो आपने हम सब को अशंकित कर दिया था देवी लक्षमी तो बहुत अधिक चिंतित हो गई थी प्रभू मा अब मुझे जाने के अनुमति और आशिरवात प्रदान करें अरोड़। उस समय तो तुम मेरे प्रहार से बच गए थी पर अब नहीं बचोगे अरोड़। देवराज, आपके इस महानस्त्र का निर्मान महर्शी दजीची के उन अस्तियों से हुआ है, जो उन्होंने स्वेच्छा से देवत्याग कर आपको प्रदान की थी, मैं उनके इस अध्धुत्याग का सम्मान अवश्य करूगा मेरा वज्र इसके पंक तब का कोई अहित नहीं कर पाया जिसका पंक इतना सुंदर हो उसका नाम तो सुपर्ण होना चाहिए मात्री भग सुपर्ण की मात्री भग सुपर्ण की विश्णु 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 भग सुपर्ण की सभी इसी का पक्ष ले रहे हैं क्यों क्यों सभी करूर का पक्ष ले रहे क्यों आप चिंता मत कीजिए देव राद्च थिक विद्धी का वीधान विचित्र होता गरॉड और इसकी माँ को मुक्ति भी मिलेगी और कद्रु और उसके नागों को अमरित भी नहीं मिलेगो ये कैसे समाख है प्रभू? एक बार करुड और देवी बिन्ता को मुक्ति मिल जाए तो आपको क्या करना है देवरादा? ये तो आप जानते ही हैं मैं सब समझ गया प्रभू आप महान है ये अनोखा मध्यमार्ग सुझा कर आपने सब कुछ ठीक कर दिया प्रभू अब आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा प्रभू के इस यूजना के पेचे एक बड़ा मन्तव्य चपायो ओम नमो भगवते वासुदेवाई ओम नमो भगवते वासुदेवाई विन्ता आखे खोलो उठो विन्ता सरस्वती मा लक्ष्मी मा पार्वती मा देवी आप सब यहाँ पिन्ता तुम जो स्पल की प्रतीक्षा कर रही थी वो पल आ गया है तुम्हारा पुत्र लोटाया है और देखो उसके हातों में क्या है और देखो और देखो आप कर देखो गरूर सुरक्षित है विन्ता देखा तुमने तुम्हारा पुत्र अम्रित ले आया है वही अम्रित जो तुम्हारी मुप्ती का साधन है आज तुम और तुम्हारा पुत्र दोनों दासुत्र से सदा के लिए मुप्त हो जाएंगे करूर सच में अम्रित ले आया असंभव को संभव बना दिया मेरे पुत्र ने तो क्या मैं कल्पना कर रही थी प्रूम तुम तुम्हार असंभव थी मेरा बर्तान मेरे श्राप तो भी प्ल करेगा। फातसो साल बात जनम लेने वाला हमके ये बुत है by आपको इस दास्ता से मुख करवाने के लिए आकाश पात हाने कर देगा म आपको दास्ता के बेडियो मुझ करने के लिए उझे कुछ भी कियो ना करना पड़े sectoral कोई भी मुले क्योंने शुकाना पड़े ता आपको अवश्य मुक्त कराऊंगा यह मेरा प्रण्ड है जिस बद तु मेरी मेत्रों के सब अक्षम पता कर अखेगा जिस बद तु जिस बद तु जो तेरे माँ को अवश्य मेरी मेरी मुझत कर दोगी आप मेरी मुझत और आप ही मेरा तान्द आप से अधीक महत बोन और कुछ नहीं आपकी मुक्ति के लिए मैं अमरत को क्या तु आपकी मेरी मा के मुक्ति ही सबसे पहला दर्म है तो भी प्रभ्व विष्टु तुझे अमरत नागों को सौपने कभी नहीं देगी और असल में यदी वही तेरे सामने आ गए तो तो आपके लिए में उनसे भी टक्रा जाँगा मेरे लिए मेरी मा के मुक्ति ही सबसे पहला दर्म है करको अरूद अमरत आगे अरूद अमरत आगे में प्योंगा नहीं प्योंगा नहीं प्योंगा है प्रफो कहीं आपकी योजना विफल्ला हो जाए मुझे आपकी योजना पोर्ण करने के शक्ति दीजे प्रफो अन्य था यदि नागों को अम्रित मिल गया तो संसार का अंतनिश्चित है तो कालिया भया ने तो बड़ी माँ को भी पीछे छोड़ दिया हम्रित के सामने अपनी माँ के सम्मान की भी चंता नहीं है हम्रित थे शाहर रुप राशार इनके मूर से तो लाव टपक रही है और आखों से लोब ये सब तो मेरी कलपना से भी अधिक तो अच्छे है अच्छे है अच्छे है तो दो हमें का एग चाहिए निए उन्हें कर दो कि अद्वर आउजा हैं अम्रिषभ सबस्फपले मुझे ही देना करूड यह अम्रिषभ सबस्फपले भैप कियोंगा अम्रिषभ नेप्षभ जाए अंद्वरा मुझे एक का लश्तित बढ़ी, माँ? मेरे पुत्र सबसे शक्तिशाली हो, स्वर्गे के सिंगहासन परनाच करें, अजर अमर्गोज़। और अमर्गोज़। जिस बढ़ तु मेरे नेत्रों के साब अख्षम परता कर अकेगा, अस उसी बढ़ तुछे हो तेरे माँ को अपी तासना के बदल से सदाइब सदाइब के लिए मुट कर दोगी मैं. इतनी लंबी प्रदिक्षा की मैंने इस पल की, शेपला आगया, मुझे अमर्ग मिली गया. शर्ट के अनुसार, मैं अमर्ग ले आया पड़ी. अब आप सबसे पहले मेरी माँ को और मुझे दास्ता से मुक्त कर दीजे. और फिर अमर्ग स्वेकाय कीजी. हे प्रभू, क्या मेरे पुत्र से कुछ अशुख होने जा रहा है? क्रिपा करीद गरूर को सदबुधी दे. वे बहर्षी कशक की पत्वी बिलता, जीवन भर के लिए अपनी वे कद्रों की तास्ता स्विकार करती हूं. मैं माशी कश्यप और माविंता का पुत्र करूड़, मन से बचंत से और कर्म से मेरी विमाता महरानी कद्री और उनके एक सहस्त्र पुत्रों की तास्ता स्विकार करता हूं. रिषी कश्यप को अगली संतान के रुप में ऐसा कुत्र देना, जो हिंदर से सहस्त्र गुणा धिकी चक्तिचाली और गुधिमान हो! चक्तिचाली और गुधिमान हो! जो मेरी माँ का अपनां करेगा, तो पाताल की अंतहिन घहराया भी! तुम सब को मुझसे बचाने ही पड़ेगी मैं और मेरे पुत्र अमर्द हो जाएगे किन्तु ये विंता में इदास्ता से हो और करो मेरे नियंतर से मुझत हो जाएगा लालच एक ऐसा अवगुन है जिसकी अति किसी भी प्राणी को विनाश क्यों ले जा सकती है यदि अमर्द मिलने के पश्चात भी कद्रून विंता और गरुण को दास्ता से मुझत नहीं किया तो मुझे स्वयम हस्तक शेप करना होगा यदि मुक्त होने के बाद गरुण और इसकी माने मुझसे प्रतिशोद लेना चाहतो यदि मुक्त नहीं से दो जास्ता के दोडिए पर गरुण गरुण के लिए जाव प्रतिशोग कि विजए नहीं कि अधिक विद्वाद और गरुण के यदिए और आपके बाद नहीं तो